वर्निवे सरमनिय दर्ष्यनम् मंदहा सरुचिराननां भूजम् पूजितं सुरनरोत्त मेरमुदा धर्मनन्द नमाहं विचेंत ये ओमवतारिने स्रिस्वामि नारायनाय नमो नमह श्री सहजानन्दाय नीलकंठाय चनमो नमह श्री गुरुचरण कमले भ्यो नमो नमह बोलो स्री स्वामि नारायन भगवानने स्री हरे कृष्ण महराजनी स्री घनश्या महराजनी बदा भग्तोंने जै स्री स्वामि नारायन हरी चरित्रम्रुट सागर पूरु बीजु तरंग सत्या विश्मो बालियोगी निलकंठ प्रभु पुलहस्रम्मा तपस्चर्या करि अनन्त आत्मावना कल्यान माटे भयंकर मा भयंकर जंगल माथी पसार थे गया आगलनी कथा भग्तोंन श्री हरी बुटोल पूरु मा महादत नामना राजाने त्यां पधारे छे आ कथानों आपड़े आजे स्रवन करी सु चलत चलत हरी बनही बुटोल नगरहे आये महादत नुपरहत तियां दयावंत अतंत रहाये चलत चलत हरी बनही श्री हरी वनमा चलता चलता आगल बुटोल पूर सहर मा आविया त्यां महादत नामे राजा रहता हता ते राजा दिलना घणा दयाळू हता जारे जारे चातुर मास आवे त्यारे दर वर्शे विचार करिने हज्जारो अभ्यागत साधु संतों ने पोता ने त्यां राखता हता ते राजा ये नगरनी चो तरफ बाग बगीचा करावी राख्या हता तेमा विविद प्रकार्नी इमारतों बंधावी राखी हती ते इमारतों मा चातुर मास करवा राखेला संतों उतरता हता चार मा सुधी नित्य नवी एम विविद प्रकार्नी रसोई कराववामा आउती हती ते महादत्त राजाने संतोना उपर अपार भाव हतो तेरी तेत्या राजानी बेन मैया राणी रहता हता तेमने पन संतोमा खुब भाव हतो परन्तु तेमने सत्य असत्य नो विवेक न हतो तेथी सहुमा एक सर्खी पुज्य बुद्धी राखता हता घणिवार लोको सवाल पुचता होई कि स्वामी अंधस्रद्धा सारी कि अस्रद्धा सारी घणिवार आवो सवाल लोको पुचता होई छे चर्चा तो पण होई छे मुतमनेम पूछू के कोब्रा करडेतो सारू के एना कोंडा करडेतो सारू एक के सारू नहीं नहीं अन्ते परिण्याम तो सुआववानू आपड़े कथामा पची यहनु विसलेशन करिये जुदी वस्तु छे अस्रद्धा एकले नास्तिक ता अस्रद्धा एकले जैने स्रद्धा जना थी नास्तिक छे यह पन खोटू छे पन अंधस्रद्धा एकले विवेक विनानी आस्तिक ता समझण विनानो सत्संग ये पन एतलोज खुवार करे एतलोज नुक्सान करे गणीक वारेव लागे जगतनी बिमारी छेने येना इलाजोज सोधाई चुक्या छे पन धार्मिक बिमारी ना इलाज नथी सोधाणा बुटोल पूर नामनु नगर छे आ एकेक कथा आजे पन आ बुटोल पूर नामनु सहर छे अमे गुरुजी साथे जारे नेपालनी पुल्हास्रमनी यात्राय गया त्यार रिटन मा आवता गुरुजी पेश्चल बस त्याथी पसार करावी रात थाई गए हती गुरुजी ये तो जोयूपन छे आजे पना नजिक मा जंगलना विश्तर मा नगर छे आजे पने नो महल बतावा मा आवे छे भगवान स्री हरी जे महल मा पधारिया छे जे रा चे विवेक विनानी धार्मीकता वाला छे सुवातावी दिलना दयालू हता संतो माटे येने बाग भगी चा मोटा महलो मोटा मकानो करावेला साधु माइने भगवान पणानी बुद्धी हती चार महिना चातुर मासना संतो ने महलो मा राखे नित्यनवी रसोय जमाडे जे इच्छा करे जे मागे ते तमाम वस्तु साधु संतो ने अरपन करे साधुना चरण धुवे साधुमा भगवान ने निहाले राजा अने राजानी बेन मैयाराणी बन्ने आवा हता आधारानन्द स्वामी नी ओरिडनल पंक्तियक वाची लईए एन रुपकू संत पर भाव अनन्ता ते से मैयातिहा रानी रहन्ता सत असत संत कोन विवेका सब में भाव रखत ही एका राजा अने राजानी बेन मैयाराणी बन्ने ने अनन्त भावतों साधुमा अपार भावतों साधुमा परंतु में कथा मां कयो हो तुने तमारो अज मंतवय सांपड़ो तुपकर तुम्हें मोड़ा पढ़ा राजानी राजानी शंतो मां भावतों साधुमा अपार भावतों राजाना बेन मयाराणी एपण एवाज हाता परन्तु कयो सब्दायो सत अने असत नो विवेक नो तो भुख्यू वाचडू गाई पासे जाई ने तो वांधो न थी पन क्यारेक ख्यारेक भुख्यू वाचडू गउसडामा जोवा मले आखला पासे पोची जाई ने सुदसा था लातो खाय खाय नियनंँ मोडू एवू फूली जाई ने पची सांजे सग्गी मा गाय आवे ने तो इपंडीनु दूध पीन शके यँम असत्यनी लातो खाय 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 जेना मोडा फूली गया छेने तंबु राजवा थे गया छेने ये सत्यने नथी जानी सकता एकले कवुचू अंधस्रद्धा पन नथी सारी दुधुनो दाजेलो छासने पन भुकी ने पिवे एकले गुणायत्यानंद स्वामी बोलिया बद्धी वाद सास्त्रनी करू छो कोई ने दूख लागे तो माफ कर जो आ सत्संग नी परंतु सब्द जिहां आवे ने तिया आपने टट्टार ब्येसी जवानू दाजा अब भीजा माटे ने आपणा माटेद छे आपनने साधुमा भाव बहु छे अरे येवा येवा अंुबय मैं अमेरीकानी वाद करू वर्सो पेला क्या मारा घरे स्वामी जी येवाता ने मारा घर्वाटा साते स्वामी ने फावी गयो न पचित स्वामी ने बेजना मली गया ने पचित बेजना भागवा तयार थ्या केवा केवा प्रसंगो त्यारे आपन ने थाय का सास्त्र तमारी औने मारी आखो उखाडे छे परंतु सत औने असत नो विवेक नो तो बद्धा मा एक सर्खी बुद्धी राकता हता वचनामृत मा महराज कहे एम माने मने तो बद्धा साधू सर्खाचे ने विमूख जानवो वचनामृत मा महराज बोल्या खबर चे बद नंबर मध्य प्रक्रणूने वचनामृत छे महराज के ने विमूख जानवो सतसंगं मा आवेलो जीव, मैं कईवातुन भेज नडवाना कारणछे, बिजानो अभाव अने पोतां पड़ेलो स्वभाव, आ भेज नड़े छे, काम बिजानो अभाव आवेलो यह नड़ें, काम पोतां प्रणी वार आपने मानता होईक आ बहु सारू छे केम आपने गमतु होई आपने थोड़ू सानुकुड होई आपने रूची मा थोड़ू मलेवू होई आपने थोड़ी चुट्छाट मलती होई आपने थोड़ी खावा पिवा मा चुट्चाट मलेन आसिर्वाद मुट्टा मलती होई भगत कल्यान तो थोवानू महारात्तो केटला दयालू छे अरे जोबन पगी जेवा लुटारानू कल्यान केरू तमे कोई ना घर मा धाड़ पाड़ी छे आम के जाहर मालो निर्भई थाई जाओ निर्भई जोबन पगी नू करू मुझो सुरो पाँच बकरा खाता तमे खादू एक है आम जाहर मा पूचे बोलो धर्मनी पाड़ो तोड़ी जहने इबन्ने दोनो गुनेह गार जहर खाबेठे बन्ने व्यक्ति एक दिवस अंधारा कुवा मा पड़वाना पड़वाना ने पड़वाना सत असतनो विवेक नोतो जे भावनाना जगत मा जिवना राजे पूर सोके बेहनो बधा जे सत्संगना जगत मा जिवना राजे एकले के अंधसरद्धा राखना राजे ये लोकोई सावधन धवानी जरूर जे अब बुटोलपूर नामनो नगर एमा महादत नामनो राजा एतले के महान आतमा छे साधू संतो मा अतलो बदो ने भाव छे पन सत्य असत्य नो विवेक न थी ये मोटी खोट छे कर्यू सूं कोई पन साधू संत आवे एने महेलो मा राखे एने साचवे एना पग धोवे जे मागे तेलावी आपे विखारी मानसो दूष्ट मानसो विमूख मानसो आलसू मानसो अमेरिकानी जेलो जिम भरी छेने ये लोकों ने थे युक चार महीने जो आरीते पसार थता होए तो सूं खोटू छे अने के वाए छेने के लालचो मानसो पाखंडी मानसो एना थी तो दुनिया उभराए छे भगवा कपड़ा पेरी पेरी इन आवे गया राजा रोज ते संतो नी पूजा करता हवे नानू वाचुडू आखला पासे जाई सूथाई ए संतो नी पूजा करता फळ फूल जे कई होई ते संतो नी आगळ अरपन करता ते वो संत थी अधी कोई ने जानता नी साधूमा अटलो बदो ने भाव हतो येनो बाव खोटो नो तो पड़ भाव जे जग्या ये राख्यो हतो ने ये जग्या खोटी है ये वी तेमनी अतीसे स्रद्धा भाव ना आती स्वयम साचा संत नहीं होवा छता त्या रहेला कहवाता संतो भक्तमाल ग्रंथमा लखेली संतो ना महिमानी वातो ने कहता ते जोईने स्रीहरीने राजाव पर करुणा आउती पोते साचा नोता ये संतो भक्तमाल नामनो ग्रंथ छे बहुँ जुनो ग्रंथ नाभाजी नामना संत थया इतला पवित्र संत मे वाचो छे आथड़ो ग्रंथ आ भक्तमाल नामनों हिंदी भासामा जेम तुलुसिदास जे महरादनी रामचरित मानस अती प्रसिद्ध ग्रंथ छे ये अत्यंत प्रसिद भक्तोना महिमा भक्तोना संतोना अख्यानो गातो आ प्रनथ नी वातो करी ने कहवाता साधुओ महिमा गाता अने पोतानी स््वार्थी उरुत्ती ने पोशता पोतणा पाप ने पाखंड ने धागता राजानी पटीये महिमानी राजानी आखे महिमानी पटी बांदता के राजन अमारी क्रियासा में बहुँ न जोता अमारा आशिर्वाध हामें जोजो तुम्हारा बड़ा अच्छा हो जाएगा आतो स्वामियन संप्रदै मा ची एकले पुपेंदर भै अमे तो उत्तर भारत मा फर्या छिए सारा सारा महन तो मठादिसो साथे रया छिए सन्यासियोंने नजिक्ति जोया छिए वात कराई नी जाहर मा कराई नी जाहर मा कई सकाई धोलू जानीने गधेडाने तमें पूच्छोने धोलू जानीने गधेडाने पूच्छोन रंग यानों कदाच सारो असे पन त्यां थी कई दूधुत्तो नथीज मलवादू सोना चान्दी थी धकाईला होई आमा बेई पक्सनों वाक छे एक पक्सनों आपने केमके एने कोक मानना राच्छे निर्मल बाबाने टिकेट लेन जोवा जाए तो आपने पची पेट सुकम बगाड़ू बराबर कोक ने आवे बाबा जी माज बदू देखाई छे आपने जोए छिया निर्मल बाबानों जोए बीजा नोर्मल बाबा चालो थ्या बेई ने खाडा मत पड़ू होई मिया बीबी राजी तो क्या करेगा पन एकली वस्तु सत्य थे कि तमारा रदय माँ साची स्रद्धा पन जोए अने तमे साची स्रद्धा जेमाँ राखो छो इसंद के भक्त पन साचा जोए एतले मुक्तानंद स्वामी लख्यू एसद गुरू साचारे सब्द जोओ सब्द जोओ एसद गुरू साचारे सेवो सुध भाव सुरे जेती टले मनना विविध विकार रे मुक्तानं स्वामी नी एकज लाइन यम कैसकाई वचनामरूत स्वामी नी वातो आ बद्धा ग्रंथोनों सार छे बद्धा ग्रंथोनों द्रम सत्रनी कथामा पुज्य गुरू जीए इतली सरसाना पर वात करीती सदगुरु होवा जोए पन केवा साचा होवा जोए अने सदगुरु मा भाव हो जोए केवो हो जोए सुद्ध हो जोए पच्छी मोटा एकांतिक सतपुरूस होए अने इनी पासे दिक्रानी आसाथी आवे इनी पासे थी कई लोटरीनी आसाथी सत्संकरवा रोज आउतो होई हमना तो संतो निपाहें विजा माटे बोव आवो मेडा बदा क्या स्वामी मेल पाड़ी देश आपड़ो अमेरिका मा बोलो फोन आवे इंडिया थी चार पाँच वार स्वामी क्यम छो हूं करो छो याद करो छो कि नहीं अरे भला मान तने याद करें कल्यान बगड़ू तीजी वार फोन आले आपन थे आको कोई दी करता नो तन क्यम करो पची धिरेर इन ममरो मुके विजा माटे अवे आने सुध्ध भाव के वाई साचा संत मले अने साचा संत मा साचो भाव जागे निर्दोस भाव निस्वार्थ भाव निस्काम निस्कपट भाव येमा कपट न होई येमा दोस न होई येमा स्वार्थ न होई निस्कपट भाव निस्वार्थ भाव और निर्दोस भाव साचा संत मा थाई ने तो कल्या थाय थाय अने थाय श्रीजी महाराज वचनामृत मा के सो जन्मनी कसर आने आ जन्मे टले भगवान मा जेवो भाव राखे छे ने भगवान नी जेवी निते सेवा करे छे ने येवी नेवी सर्खी सेवा साधुनी करे पड़ एकांतिक साधु बस और श्रीजी महाराज ना सब्दो छे वात्तो साचित छे साधु भगवान छे साधु भगवान करता पण अधिक को मुक्तानन स्वमिक है गूरु महीमा हरी से अधिक आई भग्य बड़े सद गूरु में पायो मन की दुबधा दूर नसायो कोईने पचे नव पचे सद पण केवा साचा होगा श्रद्गूरु महिमा एसलि वस्तु सत्य छे कि जहां सुधी सद्गूरु नथी मढ़ता त्या सुधी approंप नथी मढ़तां बुद्धा सास्त्रामा सम्मत् छे स्रिमद भागवत स्रिमद रामायन अरे वचनामृत स्रिमद Сत्छंगे जीवन चरित्रा मुरूत सागर मा एक एकली सरस्वाद आवे छे याद राखवा जेवीचे जेवी रीते कोईक जोहा माटे सुर्यनों प्रकास पन जोईए औने आख पन जोईए प्रकास औने आख आब बन्ने होय त्यारेज कोईक वस्तुना दर्शन थाई छे एवी रिते मोक्षनी प्राप्ती माटे सत पुरुषनों समागम पण जोईए औने सास्त्र नुँ अध्ययन पण जोईए सास्त्र द्वारातमने विवेक मले छे, संत द्वारातमने भगवानमा हेत थाईजे एकले आपने आ कथा रोज सांबलिये छिए आवी रिते जरे महिमानी वातो साध्यों करता हता अने राजानी आखमा टपक टपक आंसु पड़े भाव विभोर बनी जाए तेरे स्रीजी महारे ने दया कुना उपर आउती थी? कुना उपर? कारण क्या आबाजुद दया करा जी वो अतुद ने? एटले तमें समझी गया नावे कि कोईक आउँ पाखंड होए नी पाखंड पुझातु होए तेरे दया कुना उपर करवे जोए? दया हम्मेसा इपाखंड मा भोग बनी रहे लोजे व्यक्ति छेने क्यारेक एने बोव मोटी सजा आलोकमा पण मलेचे देखाई छे तेथी स्रीहरी तिया चार मास्त परियंत रहिया महरण ने थयू राजा साचा छे इना रदैमा भावपन साचो छे पणाने विवेक न थी, सत्यनू ग्नान न थी सत्य सुंकेवाई, असत्य सुंकेवाई, येने बान न थी वर्साद अखंड वर्सिया करतो हतो बगीचा मा एक मोटो बंगलो हतो तेमा स्रीहरी विचार करिने रहिया हता वगर इच्छाए ज्यारे जे मले त्यारे तेने प्रेमती जमता हता फ़ल, फूल, अन्न, आदिक जे मले तेने खाता हता एक, भगवद भजन माज सावधान रहता हता पन बिजी कोई बाबत मा ध्यान आपता नहीं अरुनोदै थाई, त्यारे सरोवर मा अथवा नदी मा जहिने स्नान करी आओता भगवान छे, छता पण, पाखण ने एंघुलू नथी करी सकता, तमे ज़ो अने Imitation Glitter Smore, खोटी वस्तु हम्मे सा, चमके वधारे असत्य छेने, इमिठू वधारे होई असत्य हम्मेशा मिठू वधारे होई अने सत्य हम्मेशा कडवू वधारे होई अने लोकोने सुगमेचे भलेने असत्य पन छेकेवू मिठू लोको सुगर्ज वधारे खाईचे कारेला खानारा कितला मले आ तो भले पची थाई डाइबिटीजने पची बले पक कपावें, पची बले किटनी खलास थाएं, पची बले आखों खलास थाएं सत्य तो आज छे समझे छे छता लोको खाडा मा पड़े छे ने कोण रोके स्री जी महारात निया रहा आ बदू जोया करे छे आ तो महाराजनी लीला चे भगवान तो चप्टी मा बदू पाखंड खुल्लू करी सके पड़ तमने मने महाराज सिखवाडे चे, क्या एक पाखंड नी जाड मा अपड़े फसाईया ने तो क्यम निकलू धिरज राकवी टुकमा, तरत नधी छटकी सकातू त्या थी वरनी सहर्थी दूर जया कोई मनुस्य ना आवता होई एवी जग्याई स्नान करवा जता एक दिवस एक पहोर अंधारी रात बाकी हती त्यारे स्रीहरी स्नान करवा गया ज्यारे स्रीहरी सरोवर मा स्नान करवा गया, त्यारे त्यां बेश सिह आवया सिह घणा मोटाने विकराल हता देखतानी साथे छाती फाटी जाई एवा बिहामना हता ज्यां स्रीहरी स्नान करता हता त्यां सिह पाणी पिवा आव्या हता स्रीहरी ने देखतानी साथेज बनने सिह त्याना त्यां थंभी गया श्रीहरी तेने खस्वानी राह जोई रहा आता, पन ज्यारे ते दूर खस्या नहीं, त्यारे ते बन्ने सिहने जोईने, श्रीहरी तेनी नजिक जवाल चालिया, ते समये ते बन्ने सिहन, श्रीहरी ना चरणोनी आगर आवी ने आलोटवा लागया, पन श्रीहरी तो ते बन् स्रीहरी जे बागमा रहिया हता तेमा मोटा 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 घणा जाड़ हता फणस औने आमबानों कोई पार्न हतो फळो थी औने फूलो थी ते सरस्षोबता हता ते बागमा घणा प्रकारे जुला बांधेला हता आजे बुँ मोटा मानसोना घरे जियें तो जुला चार पांच प्रकारना बांधेला आउज जूजे में अमेरिका में घणा बदा जुला बांधेला हता त्यां आविने राजकुमारी पोताना सरीर उपर अनेक प्रकारना आभूशनों पहरी ने रोज जुलती हती राजकुमारी घणी सक्यों साथे लईने अत्यांत उत्साहती जुला उपर जुलती हती ते राजकुमारी ने जोईने जे साचा संत न हता ते कहवाता साधुओना मन अति खोभ पांता हता आखो खेचाती हती जारे राजकुमारे ते असंतों नी मनोवृत्तिने ओडखी त्यारे तेने ते असंतों असाधुओ खर जेवा जानिया खर एकले गधेडु अने एक स्रीहरीनेज साचा द्रढ ब्रह्मचारी जोया बिजा बद्धा ने तो काम थी खुवार थता जानिया आ कथा छेने भगवान स्रीहरी में कईयूने बेज काम करवा पुर्थिवीव परायवा छे एक धर्म सहित भक्ती पोषण करवायवा छे अने धर्मन नामे चालतु धतिंग येने बंद करावाया छे कहवाता साधू बनी बेठेला साधू इना विकारों जरे खुला पड़वा मड़्या अने केवाय छेने बीलाडी गम्मेतली भगत थाई पन उंदर सामे आवे ने अकबर राजानी वात छे अकबर वारम वार एक संत ने पूछे के स्वामी जी संग बड़ा की स्वभाव बड़ा संत के ये तो समय आवे त्यारेज खबर पड़े केम मेरे यहां एक बिल्ली है और एसी बिल्ली कुरान शरिफ वाचता होए ये बिलाडी बाजुमा बेशारिये बिलाडी ना माथे दिवो करिये ये बिलाडी पाण एवी इबादत मा तनमाई बने के हले पन नही बेठी बे जता-जता संत्यक थेली मा बे उंदरडी पकडिली थी संग छे, सारो संग छे, त्यां सुधी वात्तावरान भले सारू देखाई सारो संग छे, मंदीर मा आपड़े आवी गई अटले बदा भगतत देखाई मंदीर मा आए वा अटले बदा भगतत देखाई आवी सरस्मजानी कथा में तमें बेठें वीडियो मां दर्शन था रेत बदा हैं कि ओह आतो बदा ये कांतिक थे इया वात साची छे, खोटी नथी संग छे त्या सुधी अंतर सारू छे पन जो स्वभाव नथी सुधार्या स्वभाव ने जो नथी पकड़ी सक्या स्वभाव ने जो नथी ओलखी सक्या तो एकली वस्तु चोकस के समई आवसे ने तेरे आपडो स्वभाव आपने खुवार करसे बगवान थी आपने दूर करसे स्रीजी महाराजनी साथे मुलजी लुवानो बोव मोटो धाड़ पाड़ू, पची ये बगत थेयो, महराज ये पोता नी साथे राख्यो, अंग रक्षक्थे नी स्रीजी महराज नी साथे रहे, लुटवानी नी वृत्ती तो हतीज, एक दिव स्रीजी महराज ने दर्शन करवा, स्त्री भक्त आयवा, आवडो मोटो प्रभू अंगीकार करो, सोनाना दागीना काडे, भगवान तो दयानी नजरती जोये छे, पेला सामी बेठेला भग्तो भावनानी नजरती जोये छे, पन पाचल उभेलो मुलजी लुवानो, स्रीजी महराज नो अंगर अक्षक जो आटलो भूलो पड़ी सकतो होई, आपड़े निर्भई थाई जेजे, मने उलागी गणी वकत, गणी वकत आपने महिमाना नामे, गणी वकत आपने कोई मोटा पुरुष्ना नामे, भग्वाननी ओथेकरिने, साधूनी ओथेकरिने, महिमानी ओथेकरिने एतना निर्भई थाई जे, कि धर्मनी मरियादाव पर पग मुकी दिये छे वचनामरुतमा संतो ने महराज एकलो कड़ो ठपको आय पो छे संतो जारे महिमाना ओथेकर न वात करवा मेड़ा जारे महराज के अरे साधुओ तमे महिमानी ओथेकर न बदी वातो करो छो आमा तो धर्मनु निकंदन निकली गयू तमे छाना नास्तिक सो के सु आतला कड़वा सब्द स्री जी महारे जे वचनामरुतमा कई दिता अने आजे मुट्टा भागयाद थे रही हुचे में कई उने एक समाज एवव हो छे जे स्रद्धा विनानों छे जे मंदीर मा आवतो जन थी एले पच्चास्ट का गया बाद विजो समाज वो छे जे मंदीर मा आवे छे पन जे ज्यां जाई छे तिया एवी पट्टी बांधिन जाई छे गांधारी जेवी दृत्राष्ट नी पट्टी तो सारी हती के पेले थी ब्लाइंड हता गांधारी जेवी पट्टी बांधिने जाई छे दिक्रावनों मो ममत्व केह वाती धर्मसभाव मा घ्याने क्यारेक आपने खरे खरे उत्थाए क्याने धर्मसभा नकेवाई यही वी वातो थती होई जाहर मा लोको ताली पाडता होई अने तिया कल्यान ना कोल पाता होई पाचा तिया कल्यान ना कोल पाता होई एक भगवान स्वामिनाने एटला माटे कही सकाई सर्वोपरी छे पूर्ण पूर्शोतम नारायन छे आ पुर्थ्विव उपर आउकाम पेला कोई करिव नथीन क्वदात पविष्चे मा कोई कर से पन नई आ ब्रह्मान मातों नथित थयू नथित थवानू कयू काम सनारतन धर्मनी मरियादा भगवान स्वामिना जे मजबूत करी छे ने एवी कोई नथी करी आत्यांती कल्याननों मार्ग जेतलो सरलने सिधोने सुगम करो छे ने एवा आद दिवसुदी कोई नथी करो एटले मुक्तारंद स्वामे कयू आवसर करूणा निधी करूणा भव की दि अन एवात साची कोई मानसनी आखमा विकार होई ने तो खबर पड़ी जे गणिवार कथामा कऊचू आ साहित्यनों विशयी छे साहित्यमा लखेली वात छे मानसनी आख पांच प्रकारनी होई पांचे प्रकारनी आख जुदी जुदी देखाई आम पन कईउ के जेम अरिसामा जुओ ने तो कोईनू मोढू देखाई केवू छे मोढू मोढाने जुओ माटे अरिसा सामे जाओ तो खबर पड़े मोढू केवू छे पन कोईना रदैना भावने जाणवो होई ने तेनी आख सामे नजर करो सत्यमित्रानन गिरीजी महराज महिमनू प्रवचन साइम बलू जे ये मने एटली सरस वात करी के तमारे गाई सों तत्वचे समझ्जू होई ने तो क्यारे गउसाला मा जाओ असल डेसी गिर्नी गाई होई ये आख मा आख मिलावी तमें त्राण मिनिट जोजो त्राण मिनिट सोजी तमें जोजो एटली करुणा एटलो निर्मल प्रेम एटली निर्दोस्ता जे गाई मा देखाई छे क्या ही नहीं देखाई में तो जात्य गउसाला मा जोजोई पजी तमें ट्राई कर जो जर्शी मा नहीं हाँ पाँच प्रकारनी आखो होई विकारी आख सिकारी आख अहंकारी आख विकारी आख कोई नी आखमा विकार होए ने, खबर पड़ी जाए, कोई नी आखमा सिकार एकले क्रोधनी वृत्ती जागी उनकोई ने मारी नाखवानी, तो पणि आख अलग तरी आवे, अंकार थी भरेली आख, मद जरती आखो, जुदी होई, विकारी तमारी पासे कई लेवा माते कोई मानस आयो होई ने, गरीब बनी ने, एनि आख जुदी होई, कोई लाचार बनेलो मानस होई ने, कोई पन व्यक्ति, एनि आखमा लाचारी देखायावे, आ साध्वोनी आखमा विकार जोयो राजकुमारी है खबर पड़ी गई क्या धोडा गधेडा छे खर जेवा आमा सब्दायो मारा बापुजी आनी पुजा करे आलोकोना पकदोवे दूस्टो छे राजकुमारीने खबर पड़ी गई पन साथे साथे राजकुमारीन ये पण खबर पड़ी गई क्या बधा मारी आसपास नजर नाखे छे साहित्यमा एकलू सरस लख्यू छे पन ये गाले बेद्रियुस पेला करियो होतों ग्नाननी गासडी करता पण चारित्रनी चप्टी महान छे एकले बहु वातों नथी करता पन कथा मा प्रसंग मा वात आर्टले कई दो जेनी पासे रूप औने रूपिया छे सांभड जो जेनी पासे रूप छे औने जेनी पासे रूपिया छे ते व्यक्ति आतलू ध्यान राखवू कि मारी आसपास जे छे ने बधा के मारा मित्तर न थी होता जेनी पासे रूप छे औने जेनी पासे रूपिया छे आप बन्ये मानसो दर्रोच छेतराता होई एनि आसपास मिठी-मिठी वातों करनारा मित्तर मानी बेशे औने यमा थी कोई क्षत्तरू निकले केवा केवा प्रसंग दुनिया मा घटेचे तमें जानों छो केवी-केवी रीते जिनी पासे रूप छे खुवार थाई रहे छे नारीनों केवो अलल अपमान चारे बाजू गरा अधम नीच मानसो तो जिनी पासे रूपीया छे इनी पाशेवा मान सोजे मुटी-मूटी वातो करे, खुब वखान करे, खुब मलंपटी करे, खुब माखन लगावे, जानो चन तमें पाचा के आमें गाडी मा साइकल ना टायर मा हुआ भरिये तोच साइकल चाले पन देवता मापे भरो तोचाले बाकी फाटी जाए जाहर मा के हां अवा तो भर्वीच पड़ें पेलो ये बुदो ये टलो बुद्धू थेन बेटो येन पाचो दुख थाया कथा आपणी आँख खोलेवी कथा जे राजकुमारी निर्दोस छे औने ये टली वात आजे जाहर कथा मा कई दो जो सामबलो आमा जाहरे जे राजकुमारी ये राजभवन मा जईने पोतानी माताने आबधी वात करी अने हम्मेशा दिकरी पेला कि दिकरो पेला कोईपणवाच्छे ने माथी सरू करे माथा ने संबलावी राणिये ते वाद राजा ने कही त्यारे राजाये ते बाबते पोता ना मनमा निश्चे करियो राजा ने थे आतो खोटू क्यों आई मारे मारा घर मा हुँ पूजा करून मारा घर मा धाड़ पाड़े मारा घरने बदनाम करे मारी दिकरी उपर नजर बगाडे पछी राजा ये पोताना दूतने बुलावियो अने कहियो एक निलकंथ वरनी सिवाईना बद्धा खाकियोने अत्यार रजाप की दो न माने तो डरावीने काढी मुको दयाड़ू हतो अतो अतले डंडान मरेवा क्यों लागे छे कोईने मारी पासे आववा देशो नहीं किके राजा ने कवरनू दयावाडो एटले पाचो रडशेतो पाचो कई बले पपड़ूरो मारी पासे आववा देशो नहीं तेमने वापरवा आपेल वासन विगिरे वस्तू होई तेनी पासे ती लईले जो गोकुल अश्टमी अर्था जन्माश्टमी ने दिवसे अचानकर ते बद्धाने राजा ते बद्धाने रजा अपवेने काठी मुख्या मलीन भेकधारियों त्यां थी बुख्यात चालिया गया एक स्रीहरीनेज त्यां राख्या बिजा तमामने रजा आपी दिधी बद्धाने रजा आपी दिधी एक महराज सत्य छे ए जानी पचि महराजनी साथे रया महराजनी खुब स्यवा करी पन एक वस्तु आमा समझवा जिवी ए छे जे साधू छे तो साधूनी नी मरियादा जुदी होई येना धर्मनियम येने जानवार जोईए येम ग्रहस्ता श्रम मा कोई पती छे तो पती तरीके नीनी फरत जुदी होए जे येने जानवी जोईए आपड़ा गुरुजी ए खुब सरस पंच वर्तमाननी कथा करी छे ब्रह्म सत्रमा दिवाली उपर एक वार सांबढ़वा जीवी छे पंच वर्तमान पूना वाला जिगनेस बगत बहु सारा आपड़ा लुयाधम परिवार ना येवा आरी बगत गिवाई के जेने बद्धा आरी बगत वैमर इच्छे येवा पवित्र येवा निर्माल येनू जीवन येना धर्मनियम येनू परिवार जिगनेस બહગતે જાહઈરમાં પણ વાદ કરીએ થી મણે પણ વાદ કરીએ તીં ત્યારે ત્યાં હતો કે સ્વામી અત્યાર્ય अन्तो सामान्य वाद थे गई इतो बोव पाका पालिये छी गुरुजी आ कथामा वाद करीने हवेयम लागे छे इने आखमा आसुआ विगयाता जाहरमा वाद करता करता हवेयम लागे छे क्या आपणे तोजी गणी गाफलाई टालवी पड़े इवी छे में कयोने आपणे दुनियानू बोलवा माटे दुनियानू जोवा माटे नथी बेठा आपणा एकात खुणामा रावन आपणा एकात खुणामा दुरियोधन आपणी कोई कुरुत्ती रावन जेवी आपणी कोई कुरुत्ती दुरियोधन जेवी क्यारेक आपने खुवार करी जाए आपड़ों को एक स्वभाव आपने क्या रेक मारी न नाखे येना माटे तो आपने साउधन थवूज पड़ से थवूज पड़ से कि साधू तरीके नी फरज ये अमारे जानवी जोई साथू तरीके नी फरज पछि वक्ता तरीके नी फरज अव्यास पिट पर बेशी है जह सास्त्र नी वाद होई ये सास्त्र सम्मत सास्त्र ना आधारे बराबर शास्त्री भासामा येनि वाद करवी जोई ये वक्ता तरीके नी फरज तो तमे ग्रहस ता जो पतिनी फरज पत्नी नी फरज पिता तरीके नी फरज पन आजे एक जेहन मुनी साधु बहु सारा जे क्यारे क्यारे कोईना प्रवचन सांब्लू मापकर जो कोई कडवो मारीवात कडवी लागे तो के जो वीडियो मुकलिया पी सेमनो पने जेहन साधु एम बोले छे कि कसाई करता आजना माबाप वधारे गुनेगार बनता जाई छे कसाई तो एक धड़ाके माथु कापी नाखे पड़ माता पिता दीकरावने खोटा रस्ते वाड़े छे माता पिता दीकरावने खोटो रस्तो बतावे छे माता पिता पोताना प्रेमने पोश्वा माटे अमारो दीकरो हाई प्रोफाइल देखावो जोई अमारो दीकरो एज चिंता करे, कपणांखी चिंता करे, बद्धी चिंता करे, पनेना संस्कार मा मिंडू वाली देई छे, पोता ना दिक्राने आतलू नथी कई सकता, आजे वात चाहर मा करू तमने, तमारे जोहु होई, दुनिया नी रिचेस कॉम्यूनिटी ओप दे वर्ल्ड, इस जीवस जुस लोको पासे, दुनिया मा वधारें वधारे साइन्टिफिक पैटन रजिस्टर थे, जुस लोको न नामी, दुनिया मा वधारें वधारे अत्याचार थे हो छे, जुस लोको उपर, दुनिया मा साराम सारी कम्यूनिटी मा, सेफ और सिक्योर कम्यूनिटी मा, जुस लो जोई चेने, निकलेच बर्मुडा पेरी निलको परंपराने साचवी छे लोकोई अमे नियोक अफ स्टेट मा गया हता त्या पुष्कल जिउस लको समर्मा आवे चे रिवा माटे पेस्चेल रोड़ पर जता आता, आमे पची उभारे यान पची वातोची तो करी बे चोटली राखे तोपी राखे, उन्नाडामा पन जाड़ा कपड़ा पेरे सुक्रवारे गाड़ी नथी चलावता, सुक्रवारे टीवी नथी जोता आक्की दुनियानों बिजनेस करना रा माणशो, इन्नी प्रोपर्टी केटली छे परसंटेज वायाकी दुनियामा जोओ तमे पन छता, धर्मनी मरियादा, परंपरा, समाजनी मरियादान अणी सुद्ध पाले छे ये टले स visão थयुक, सेफ प्ण थया, सिक्योड प्ण थया, सुखी पण थया, समरुद पण थया, बुद्धी पण आवी, बद्धु जयुक दुनियानू चित्र, गुजरातनू चित्र बताव। आपड़ा गुजरात मा पण सेफ औने सिक्योड औने सुखी औने संपन कॉम्मिनिटी अत्यार आख्खा गुजरात मा गेवाती होई तो कच्छी लोकों, कौण, कौण, भुप्पेंद्र भाई, कच्छी लोकों ना प्रेक्टरी होई, मिठानी, औने पाचारी भुगत क्यवा होई, हाँ जे तो माला इंदरोद चेश्टा करवानी बोलो, दरोद चेश्टा करवानी, येना जीवन, येना परिवार, कच्छी लोकों, येना घर मा आतलूई नथी चलावता, उन तमने केम वाद करू, कि आपड़ा गुजराती समाज मा, कानम ना होई, चरोतर ना होई, सुरत बाजोनी तो वातत ना कराई, येतो एक सब्द पची एक सब्द येवो बोलेक तमारे कानत बन कर देवा पड़े, दरेक मानसों पैसा पचावी नथी सक्या, पैसा आवा पची अंग्रेजिमा सब्द चे जुवे नाईल इफेक्ट, पैसा मेला पची मानस वधारे खुवार थाई चे, बैनुचे मत समाज मा, कच्छी लोको, येनी परमपरा ने, मरियादा ने, पहरवेश ने, परिवारों ने एतला सलामत राखी सक्या चे, कारण सुँ, परमपरा मा जे मरियादा चे, पिता आईना दिक्राने पेल्ला सिखवाडे, ओस्टरलियामा छोकरों जन्मेलो होई, इंटर्यू लेन बताओ, हमें तो गयाची एतले, लाला बगत, नानो येवो छोकरों होई मंदीरमा, बे वरस्म, निसकामसोय ने पुष्जो, अमारे 4-5 वखत वाद थाई, अलपेस बगत, बे वरस्मा छोकरों होई ने, एना संस्कार जुदा होई, परमपरा, अपने उड़ागे DNA मा सेट थाईयो, एटलो बुद होट मने देखाई, आश्चर्य, मोंबासा मंदीरनी सभा, नैरोभी मंदीरनी सभा, ओस्टलियामा पर्थनी सभा, ओस्टलियामा मेलबननी सभा, मे आर वरस्मा नाना छोकरा माजी डिसिप्लीन जोवा मले ने, घरिजबाई, एतली डिसिप्लीन आपडे त्या मोटा अरी भग्तो मा न थी होती, तोसों छोकरों धमाली नवे होई, पन पेले थी मरियादे मंदीर मा नहीं, संतो पासे नहीं, भगवान पासे नह कराई, एक परंपरा थे गए, मंदीर नी बार्जी नी थोड़ी गणी चंचलता देखाडे, मंदीर मा तो एवी सरस, रुटीन मा बेठा होई, धहिसरा गम्मा सर्वा मा जुयू, दिक्राने आपणे गुरुजी एतले माटे सुत्र आपे छे, कयो, कि दिक्राने वार्षा मा संपत्ती चीज नई, संसकार पन आपो, आजे माबाब कार आपे छे, बेकार आपे घणीवार, बेकार, पने संसकार नथी आपता, अने वाद पो साचीत छे, एक दम साची, तमारे क्यारेक, खरे खर, आजेले आपणा संत्यक जियूस, मंदीर जोवा गया ता, मने आव धर्मों से जानवानू बो रस, गुरुजिनिक, आगनाथी, कुरुपाथी, पेल्ले थी, जे रस्ते चालो छो, जियूस लोको मा, दुनिया मा, एकक जेवो धर्मा छे, पुपेंद्रवाई, दुनिया ना बद्धा धर्मों मा, स्त्री, पूर्षोनी सभा जोडे थाई छे, पन जि जिगे गया थे, आजी पना प्रसंत्यों जिगे काम माटे गया था, के मरियादा छे, त्याद सुख छे, मारे क्यों छे, जिया पुता नी परंपरा सच्वानी छे, त्याद सुख छे, पसी कोई अमेरिका नी चाले चालवा जाए, कोई उरोप नी चालवा जाए, कोई आफ सात रंग भेगा थाई तुसु थाई में एक धनुसत थाई पची अन्य यवूद छे त्यारे नथी संस्कार आपवा मा तमें पिता तरीके आजे लगभग नबला पड़ता जाओ चुँ लगभग देखाई एक राजा छे पण वात जारेने जानी वात जानी के दिकरी तरफ आलकोनी नजर बगड़ी छे पची पोताने भाव हतो पण पोतानों भाव छोड़ी दिदो दया हती दया छोड़ी जिदी समझे तमें आवीन आवी सेनम कथा थोड़ी जुदी रिते आपड़े जेनो थाल दर्रोज बोलियेची मंदिरमा भुमानंद स्वामी जमो थाल जीवन जाउँ वारी आप भुमानंद स्वामी नाना हता रुपसी ठाकरेनों नाम बोव नानी उम्मर बोव नानी उम्मर नो बालक निर्दोस बालक निर्भै पन एटलोज होई जे मा राजकुमारी खुल्याम माने वाद कई दी दी केमा आउँ आने पुजवाना आतों बदा गधेडा जेवाचे कई दी दुदू नानो रुपसी ठाकर एना बापुजी रामजी ठाकर ब्रामन हता एनो आथ पकड़ी दर्रोज मंदीरे जाई मंदीर मा साधु आवेला कथा करे केश्या नामनु गाम ए गामनी वाद केश्या नामना गाममा रामजी ठाकर पितानी अंगली पकड़ी दिकरो मंदीरे जाई दिकराई बिजेदुशे पपपाने किदुग पपपा मंदीरे नथी जाई उक्याम मंदीर मा साधु आएवा छे इतो बेनो समु जोया करे छे येने साधु नकेवा येना मोड़े भगवानी वाद केम सामबलवी निर्दोस बाळके अटली मोटी वाद करी रामजी ठाकर ने वाद लागी आवी कि यहा बेटा हुपन जोवचु मनेपन थयु का थोडो पाखंडिल नथी जोवचा टाईडू पच्छी खबर पड़ी कि आ कलियुग मा साचा ने सारा संतो स्वामियान भगवानना छे रामजी ठाकर इस्वामियान भगवानने साधूने संबारता संबारता अच्चानक रोग थयो देव पाड़ी दिदो छेली दिक्राने सलाह पिक बेटा मारी छेली तने सलाह जे कि स्वामियान ना साधु मले तो यहने सेव जे यहने तपस जे और योग्य साचा लागे तीनी सरनागती स्विकार जे पितानिया छेल्ली भला माने दिकरो याद राखे साधुने सोधे मोटो थाई वतन नुगाम छोड़ी विधवामानी सेवा माते मघुरी करवा माते बिजागम मा आवे बिजा गम्मा साधूनो संग थयो, स्वामियान ना सांतो मली गया, साचा जानी, सेवा करवानु चालू करू, समागम करू, आसरित थयो, और भगवान स्वामियान मल्या, और भगवान ना चरणों मा कायम माटे जीवन समर्पित करू, महराजिनु नाम पढ़ू बुमानंद स स्वामि, और यह मने लखेलो थाल, जमो, थाल, जीवन, जाउवारी आपने दरोजगाई यह ची, पिता तरीके पिता नी फरज चे, कि दिक्राना संसकार माटे पन तमे द्यान आपो, समझो चनु उक्केवा यह मागू चू, पिता तरीके पिता नी यह फरज चे, बालकने प्रेम आपो, पन साथे प्रेरणा पन आपो, बालकना कपडानी चिन्ता करो, कारनी चिन्ता करो, पने ना संसकार नी पन चिन्ता करो, गुरुजी एतला माटे तो वारम वार कहे चे, वारम वार, संपत्ति जनई, वारसामा संसकार पन आपो, आप यहा सिबीर राखी चे, बालकोनी हाचु कई दो तुमने बालकोनी सिबीर राखी छे निसकान स्वामी ये सनिवारे जाहरात मनुदू किदू हम भिलू तुन तुन बदै किदून स्वामी तमारा दिक्राओ येना माटे सिबीर छे आतलो मोटो खर्चो छे दर वर्षे करिये छे आमा कई योग कई चार्ज नथी कई मेनत नथी रजाना दिवस्व माँ छे तो ये अपड़ा घरना आरी भग तो जी रजिस्ट्रेस्टन नथी कता घरनानी एक एकनी केवु पड़े भगत तमे दिक्राओ ने मोकलो सिबीर माँ स्वामी आम छे स्वामी तेम चे बाना तो ये छोकराने कोई जग्या ये प्रसंग मां जवुए तो पराने लई जाओ छो कोई सारी जग्या इस्ट्युसन विएशन मा कोई कार्च ुक्लास करवा माटे बराबर पेस्जुल कोई करने धक केलो छो फोर्स कली धक्यी ओरलो सिबीर माटे टमे टकोर नथी करी सक्ता कशन न ग्यारेक एतला माटे थाय पिता तरीके नी फरज आजना मुट्टा भगना पिता औने माता भूलया छे आ कथा एतला माटे में की दी बद्धाने आकीकाडिया एक वर्णी रया हवे तो साचा जानी सेवा करे छे हवे महारादने खबर पड़ी राजाने एक वस्तु समझानी खोटू सूचे और बिजू समझावानुच कयू साचू सूचे सत्य केवू होई केमेनी सेवा करवी राजा रोज स्रीहरी नी पाचे आवता अत्यांत विनाईथी अत्यांती कल्यानी वाद सामभलता राजा ए पहला सामबलेली भक्त मला ग्रंतनी वाथो तो खोटा भक्तनी वाद समान थही गई जैरे साची वाद काने पड़ी जयू त्यारे तेने अलोकिक दरश्टी एटले क बुद्धी प्राप्त थाई विवेक एटले सू सामपडो एक सामाण्य गनान छे आने अंग्रे जिमा कहँ एक नोर्मल नोलेद छे औjänे एबनोर्मल नोलेद छे बराब सामाण्य गनान एटले सू आने केरी केवाय gives और आने बठेका केवाय आसू केवाई सामान्य अगनान चे पन केरी माज केरी मा आने केसर केवाई आने लंगडो केवाई आ केरी मा अंदर अंदर विवेक करवो केसर मा पन आ सारी केसर वलसाडी केसर चे आ जुनागडी केसर चे ए करो एने विवेक केवाई कि साधु तो बद्धा सारा बराबर पंड यहमाँ पन कि आप अपड़े। एमना अगल वाजुटे समाघम करवा जेवा सेवा करवा जेवा एकान्तिक भावे पुझ वाजेवा कर नंपगे लाग वा जेवा असलाipse कर वाजेवा साथुचे अने एकांतिक भावे सद्गुरु तरीके दारवा जेवा आ विव्यक छे आ समझवो पड़े श्रीहरी अनी चाये फाल फूल आवता ते जमता पन ज्यारती अनुकुल नावे तेर उपवास करता राजाने खबर पड़ी तेर गणी प्रार्तना करी आविने श्रीहरी नी आगल चर्णोमा पड़ियाने हाच जोडीने तहियू हे वरणी आप अहिया भले पधारिया अमने आपना दर्शन थया ज्यारती अमने आपना दर्शन थया छे त्यारती अमारा बद्धाना जन्म सफळ थया छे माटे हवे आप अमारू अनाज जमो आपनू सरीर घणू कुरूस थय गयू छे आप जमसो तो आखु ब्र केटलो भाव थयो जोयू पोताना महल माचेक ले गया प्रभूत याँ पधारो महरादने जमवा माटे ने खुब ब्रारतना करी अनाज जमो अनाज स्विकारो सुकयू तमारे जमवे करने तो आखु ब्रह्मान जमो एटलू मने फळ मले गुणात्यान अन्द स्वामे कहे एक भगवदी ने जमाडे अक्खा ब्रह्मान ने जमाडे नू फळ मले महाभारतनी कथा निस्कुलान अन्द स्वामे गुजराती ना काव्यमा लखी एक जमता एबोलियो संख असंख्य थे सुसर्यो महाभारतना राजसु यग्नमा एक साधु जमवाना बाकियता संख नव बोलियो दिव्य वाजिंत्रों नव आगया कथाबू लांबी छे पन साचा संतने साचा भगतने जमाडवानू फळ एटलू मोटू छे खोटाने तो दरोच जमाडे छे नसी जमाडता खोटाने तो बधा पूजे छे पन साचा संतने भगत येने जमाडवानू पुण्य छे एटले तो आपडे त्यां केटला बदारी भगतो रसोय आपता ये तमें जोयू छे आपड़ा सत्संग मा विशेस जोवा मले अरी भगतो रसोय चालू चालू जोय अरी भगतो थाल लखावे आपड़ा प्रसाद लेवा माटे जमाड़े चे केटला येवा भगतो जनमदीवस होय कैक प्रसंग होय घरमा साधोने जमाड़े भगतो ने जमाड़े सनिवारनी सभामा आपड़े जोय चे ये महीमा चे श्रीहरी ये राजाने कहियू अमे देव पुजा करीने तुरंत ठाकोर जी ब्रामणने आपिदैसू पची तो श्रीहरी नित्य जमवा माटे जिया राजा रहता त्या राज भवन माँ प्रेम थी जता वर्नेनी सुंदर पवित्र वृत्ती जोय ने राजाने राणी मुग्ध थया त्यमनी वाद सामलीने राजा राणी बन्नेने गणू हेत थयू अजी आ बदी वाद आगळ अधूरी छें। आपता महाराज आगल वर्दे चारे वर्णी मां हेत थायू। आपता महाराज ने निश्चीत रूप्मा कल्यान कारी मानता हता। अमारू आबदू राजपाट आथी घोडा बदूज आपने अरपण करी दईये छी हवे आप राज्य करो योग ने तप वगेरे तो आपे बहु करिया छे आवी ते राजाये खुब महराजने विननती करी हवे आगल सुथाये छे जे कोलेड नो पाट भणवानो बाकी चे राजाने आत्यांती कल्यान माटे नो छेल्लो पाट भणवानो बाकी चे पिता तरीके नी फरण नी वाद आजे करी अक्सर ध्रम्मा जवा माटिने छेल्ला पगत्यानी जे वाद छेने संतोय हरी भगतोये बेहनोये पूरुसोये दरेके सत्संग मावनारे आवात पाकी करवा नीचे ये आपडे समवारे इती स्री सहजानन्द स्वामी सिश्य सिद्धानन्द मुनी विरिचीत स्री हरी चरित्राम्रु सागर्ना जवितिय पूर्मा स्री हरी बुटोल पूर्मा महादत राजाने तिया आविया अने रहिया ए नामे सत्या विस्मो तरंग समाप्त थयो बुलो घनस्याम महराजनी